Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class tenth Hindi की बुक का चैप्टर Balgobin bhagat। हम वर्ड टू वर्ड समझेंगे, सारे वर्ड मीनिंग्स भी हम देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Balgobin bhagat मंझले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे। मंझले कद के यानी कि मीडियम हाइट के वो आदमी थे, साठ के ऊपर के ही होंगे। तो Balgobin bhagat की जो स्टोरी है एक पर्सन के बारे में है, उनके ही बारे में उनकी लाइफ कैसी थी राइटर बताते हैं। बाल पक गए थे, मगर बाल जो थे वो वाइट कलर के हो गए थे। लंबी दाढ़ी या जटाजूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा उनका चेहरा सफ़ेद बालों से ही जगमग किए रहता। बहुत ज़्यादा लंबी दाढ़ी नहीं रखते थे और जटाजूट होती है ना, वो ऊपर की तरफ बाल बांध लेना, ये सब वो नहीं करते थे, मगर उनका चेहरा जो है हल्की हल्की दाढ़ी उनके चेहरे पर हमेशा रहती थी। कपड़े बिल्कुल कम पहनते, कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर पर कबीर पंथियों की सी कनफटी टोपी। तो देखिए इसमें आपको ना पिक्चर दिखाई गई है। ये जो हैं ये हैं Balgobin bhagat। कपड़े बहुत कम पहनते थे, मतलब एक लंगोटी पहनते थे और सर पर जो है ये कनफटी टोपी, मतलब कान के पीछे से निकली हुई एक तरीके की कबीर पंथियों की टोपी होती है, क्योंकि कबीर को ही सब कुछ माना करते थे, संत कबीर को। और ये किस तरीके से देखिए मंझली बजा रहे हैं, किस तरीके से इनके गले में तुलसी की माला है, ये इनको पूरा दिखाया गया है। और स्टार्टिंग में राइटर भी पूरा इन्हीं को ऐसे डिस्क्राइब करते हैं। जब जाड़ा आता, जाड़ा होता है ठंड का मौसम, जब जाड़ा आता एक काली कमली ऊपर से ओढ़ रहे ओढ़े रहते, यानी कि जब थोड़ा सा ठंड का मौसम हो जाता था तो काली कमली, कमली होता है कंबल, एक काले रंग का कंबल वो खुद को ठंड से बचाने के लिए ओढ़ लेते थे। मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामानंदी चंदन, मतलब माथे पर चंदन लगाए रहते थे, जो नाक की एक छोर से ही औरतों के टीके की तरह शुरू हो जाता, तो मतलब नाक के ऊपर की साइड से ही माथे तक वो ऊपर तक चला जाता था, यानी कि काफ़ी लंबा रामानंदी टीका लगाया करते थे Balgobin bhagat। गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडौल माला बांधे रहते, तो तुलसी की जड़ों की माला वो बांधे रहते थे। ऊपर की तस्वीर से यह नहीं माना जाए कि Balgobin bhagat साधु थे, तो ये नहीं माने हम ये सब पढ़ के कि वो एक साधु थे, नहीं, बिल्कुल गृहस्थ। उनकी गृहिणी की तो याद नहीं, मतलब राइटर कहते हैं कि गृहस्थी में रहते थे वो, मगर राइटर को उनकी वाइफ के बारे में तो कुछ याद नहीं है। उनके बेटे और पोतेहू को तो मैंने देखा था। थोड़ी खेती-बाड़ी भी थी, एक अच्छा साफ सुथरा मकान भी था। मतलब राइटर ने Balgobin bhagat के बेटे को भी देखा था और उनकी बहू को भी देखा था। उनकी खेती-बाड़ी भी ठीक ठाक सी थी और घर भी उनका साफ सुथरा था, किंतु खेती-बाड़ी करते परिवार रखते भी Balgobin bhagat साधु थे। साधु की सब परिभाषाओं पर खरे उतरने वाले। कबीर को साहब मानते थे। साहब मानते थे इसका मतलब है कि इस कबीर को ही वो सब कुछ मानते थे, ईश्वर मानते थे।
उन्हीं के गीतों को गाते, उन्हीं के आदेशों पर चलते, कभी झूठ नहीं बोलते, खरा व्यवहार रखते, यानी कि सच्चा अच्छा व्यवहार वो सबसे रखा करते थे। किसी से भी दो टूक बात करने में संकोच नहीं करते, मतलब जो कहना चाहते थे ना वो साफ और स्पष्ट भाषा में बोल दिया करते थे। ना किसी से खामखा झगड़ा ही मोल लेते थे, किसी की चीज़ नहीं छूते, ना बिना पूछे व्यवहार में लाते, मतलब किसी की चीज़ों को वो छूते नहीं थे, बिना पूछे इस्तेमाल नहीं करते थे। इस नियम को कभी-कभी इतनी बारीकी तक ले जाते कि लोगों को कौतूहल होता, मतलब किसी की चीज़ों को छूना नहीं, बिना पूछे इस्तेमाल नहीं करना, इस हद तक इस चीज़ को ले जाते थे। कई बार लोगों को आश्चर्य होता था कि इनका व्यवहार क्या है। कभी वह दूसरों के खेत में शौच के लिए भी नहीं बैठते, मतलब पॉटी करने के लिए नहीं बैठते थे कभी किसी दूसरे के खेत में, पहले घरों में तो होती नहीं थी ना वॉशरूम्स वगैरह। वह गृहस्थ थे, लेकिन उनकी सब चीज़ साहब की थी, मतलब गृहस्थ थे यानी कि उनके बेटा थी, बेटा था उनका और उनकी बहू थी, वो खेती बाड़ी करते थे, उनका घर में रहते थे वो, मगर सब कुछ अपना वो उन्होंने ईश्वर को समर्पित कर दिया था। जो कुछ खेत में पैदा होता सिर पर लाद कर पहले उसे साहब के दरबार में ले जाते, जो उनके घर से चार कोस दूर था। मतलब उनकी जो भी खेतीबाड़ी होती थी उसको अपने वो सर पर लादते और आप समझिए मठ में ले जाते, एक मंदिर में, कबीरपंथी मठ में लेकर के वो जाते थे और सारा दान कर देते। फिर उसके बाद प्रसाद रूप में उनको जो उस मठ से मिलता उसी से ही सारा अपना घर का जीवन यापन अपना करते थे। तो एक कबीरपंथी मठ में वो जाते, वह दरबार में भेंट रूप रखकर रख लिया जाकर प्रसाद रूप में जो उन्हें मिलता उसे घर लाते और उसी से गुजर चलाते। इन सब के ऊपर मैं तो मुग्ध था उनके मधुर गान पर जो सदा सर्वदा ही सुनने को मिलते। कबीर के वे सीधे साधे पद जो उनके कंठ से निकलकर सजीव हो उठते। मतलब राइटर उनके गाने पर मुग्ध थे, वो इतने सुंदर गीत और भजन गाया करते थे। आषाढ़ की रिमझिम बारिश, आषाढ़ जून जुलाई के बीच का महीना होता है। समूचा गांव खेतों में उतर पड़ा है, कहीं हल चल रहे हैं, कहीं रोपनी हो रही है यानी कि बीज बोए जा रहे हैं। धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं। धान होता है देखिए चावल, चावल के जो खेत है उसमें बहुत सारा पानी भरा जाता है, उसमें बच्चे खेल रहे हैं। औरतें कलेवा लेकर मेड़ पर बैठी हैं। कलेवा होता है नाश्ते को बोलते हैं, मेड़ होता है खेत के अंत पर औरतें बैठी हुई हैं। आसमान बादल से घिरा, धूप का नाम नहीं, ठंडी पुरवाई चल रही है। पुरवाई होती है हवा जो पूरब से चलती है। ऐसे ही समय आपके कानों में एक स्वर तरंग झंकार सी कर उठी। यह क्या है, यह कौन है, यह पूछना ना पड़ेगा। Balgobin bhagat समूचा शरीर कीचड़ में लिथड़े अपने खेत में रोपनी कर रहे हैं। मतलब उन्होंने गाना शुरू कर दिया है, सबके कानों में एक मधुर संगीत पहुंचने लगा है। पूछना नहीं पड़ेगा ये किसका है, वो है Balgobin bhagat का।
Balgobin bhagat अपने खेत में हैं, पूरा शरीर पे उनकी मिट्टी लपटी हुई है और वो अपने खेत में बीज बो रहे हैं। उनकी उंगली एक एक धान के पौधे को पंक्तिबद्ध खेत में बिठा रही है, मतलब लाइन से बिठा रही है एक एक जो है पौधे को। उनका कंठ यानी कि उनका जो गला है एक एक शब्द को संगीत के जीने पर चढ़ाकर कुछ को ऊपर स्वर्ग की ओर भेज रहा है और कुछ को इस पृथ्वी पर, इस पृथ्वी की मिट्टी पर खड़े लोगों के कानों की ओर। मतलब वो इतना अच्छा गा रहे हैं कि ऐसा लगता है कि उनका गाना जो है स्वर्ग तक पहुंच रहा है और कुछ जो है उनका गाना वो यहाँ के लोगों के कानों में भी पड़ जा रहा है। बच्चे खेलते हुए झूम उठते हैं, मेड़ पर खड़ी औरतों के होठ कांप उठते हैं, वे गुनगुनाने लगती हैं। हलवाह जो हल चला रहे हैं, हलवाहों के पैर ताल से उठने लगते हैं, रोपनी करने वालों की उंगलियां एक अजीब क्रम में चढ़ने लगती हैं। Balgobin bhagat का यह संगीत है या जादू। मतलब होता है ना, जैसे कि कोई गाना होता है तो हमारे उंगलियां और हाथ थिरकने लगते हैं, ऐसा ही Balgobin bhagat जब गाया करते थे लोगों के साथ होता था, लोगों का डांस करने का मन करने लगता था। भादों की वह अंधेरी अधरिया, भादो होता है अगस्त सितंबर का महीना, इसमें बहुत सारे महीनों, हिंदी महीनों के नाम बताए गए हैं। तो भादों की जो अंधेरी अधरिया मतलब आधी रात है, अभी थोड़ी ही देर पहले मूसलाधार वर्षा खत्म हुई है। मूसलाधार वर्षा जो बहुत ही मोटे मोटे जो बूंद होती है ना पानी की, वैसी वाली जो बारिश है वो अभी अभी ख़त्म हुई है। बादलों की गरज, बिजली की तड़प में अपने आपने कुछ नहीं सुना हो, किंतु अब झिल्ली की झंकार या दादुरों की टरटर Balgobin bhagat के संगीत को अपने कोलाहल में डुबो नहीं सकती। यानी कि हो सकता है आपने एक बार को जो है बिजली की कड़कड़ की आवाज़ ना सुनी हो, किंतु जो Balgobin bhagat की आवाज़ है ना वो आप सुने बिना नहीं रह सकते। चाहे वो जो झिल्ली होता है वो होता है झींगूर, और झंकार होती है झन की जो ध्वनि होती है, दादुरों, दादुर होता है मेंढक, इनके टटर की आवाज़ भी ना Balgobin bhagat की मधुर ध्वनि को नहीं दबा सकती है। उनकी खंजड़ी डिमक डिमक बज रही है और वे गा रहे हैं। खंजड़ी एक जो है इंस्ट्रूमेंट होता है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, वाद्य यंत्र। उनकी खंजड़ी बज रही है। गोदी में पियवा चमक उठे सखियाँ चहुक उठे ना, मतलब इसका ये मतलब है हाँ पिया तो गोद में ही है, किंतु वह समझती है वह अकेली है। चमक उठती है, चुहक मतलब चहकने लगती है, चहक उठती है। उसी भरे बादलों वाले भादों की आधी रात में उनका गाना अंधेरे में अकस्मात कौंध उठने वाली बिजली की तरह किसी, किसे ना चौंका देता। मतलब जो जैसे बिजली चमकती है ना, बिजली कड़कती है, इसी तरीके से जो मतलब इतना ठंड का, या फिर आप कह सकते हैं कैसा मौसम हो रहा है, टर टर और आधी रात हो रही है और बिजली झिमाल रही है, बारिश भी पड़ रही है, उसमें Balgobin bhagat अपनी सुरीली आवाज़ में गाना गा रहे हैं। ये किसको मतलब चौंका नहीं देगा। अरे अब सारा संसार निस्तब्धता में सोया है, मतलब गतिहीन हो चुका है पूरा संसार, अब सोए मतलब सोया पड़ा है। Balgobin bhagat का संगीत जाग रहा है, जगा रहा है। तेरी गठरी में लागा चोर मुसाफिर जाग जरा। मतलब इस तरीके से उनका गाना चल रहा है कि लोगों को कि भाई सो मत, जागो। तो इस तरीके से उनका गाना सबको जगा रहा है। बुरे सेंस में नहीं, अच्छे सेंस में बोला गया है। कार्तिक आया, अक्टूबर नवंबर का महीना, हल्की ठंड पड़ने लगती है। कार्तिक आया नहीं कि Balgobin bhagat की प्रभातियाँ, प्रभातियाँ होती हैं सुबह के गीत, प्रभातियाँ शुरू हो गई। जो फागुन, फागुन फेब मार्च का महीना होता है, जो फागुन तक चला करती। इन दिनों वह सवेरे ही उठते, यानी कि बहुत सुबह उठते, ना जाने किस वक्त जाकर, किस वक्त जग कर वह नदी स्नान को जाते, गांव से दो मील दूर, मतलब काफ़ी दूर वो अपने गांव से जाते स्नान करने के लिए। वहाँ से नहा धोकर लौटते और गांव के बाहर ही पोखर के ऊंचे भिंडे पर, मतलब पोखरे होता है छोटे से तालाब के ऊंचे वाले एरिया पर बैठ जाते, अपनी खंजड़ी लेकर जा बैठते और अपने गाने टेरने लगते, यानी कि तालाब के किनारे बैठ करके वो अपने गाने गाने लगते नहाने के बाद। मैं शुरू से ही देर तक सोने वाला हूँ, किंतु एक दिन माघ की उस दांत किटकिटाने वाली भोर में भी, मतलब बहुत ही ठंडे मौसम में सुबह सुबह ठंड लग रही थी, दांत जैसे किटकिटाने वाली जो ठंड होती है वो पड़ रही थी, उनका संगीत मुझे पोखरे पर ले गया, मतलब तालाब के पास ले गया। अभी आसमान के तारे के दीपक बुझे नहीं थे, मतलब अभी आसमान में तारे थे। हाँ, पूरब में लोही, पूरब की तरफ यानी कि सूरज निकलने लगा था थोड़ा थोड़ा, मगर तारे भी थे अभी, मतलब रात सुबह का, बिल्कुल ही सुबह सुबह का मौसम था। पूरब में लोही लग गई थी जिसकी लालिमा को शुक्र तारा और बढ़ा रहा था। खेत बगीचा घर सब पर कुहासा छा रहा था, मतलब खेत बगीचा हर तरफ हल्का सा कोहरा कोहरा सा भी आया हुआ था। सारा वातावरण अजीब रहस्य से आवृत मालूम पड़ता था, मतलब होता है ना सुबह का मौसम, हल्का हल्की रोशनी, हल्का हल्का सा कोहरा, इस टाइप का मौसम था। उस रहस्यमय वातावरण में एक कुश की चटाई पर पूरब मुंह काली कमड़ी ओढ़े Balgobin bhagat अपनी खंजड़ी लिए बैठे थे। मतलब ऐसे मौसम में भी वो अपनी खंजड़ी लिए बैठे हुए थे पूरब की तरफ मुंह करके, और ये जो होती है ना कुछ नुकीली घास टाइप की चटाई थी, उस पर वो बैठे हुए थे अपनी खंजड़ी लिए। उनके मुंह से शब्दों का तांता लगा था।
उनकी उंगलियाँ खजड़ी पर लगातार चल रही थी। गाते गाते इतने मस्त हो जाते, इतने सरूर में आते, उत्तेजित हो उठते कि मालूम होता अब खड़े हो जाएँगे। कमली तो बार बार सर से नीचे सरक जाती, मतलब उनका जो उन्होंने शॉल सा उड़ा हुआ था या फिर कंबल उड़ा हुआ था वो तो मतलब नीचे सरक जाता उनके सर से। मैं जाड़े से कपकपा रहा था, किंतु तारे की छाँव में भी उनके मस्तक के श्रम बिंदु जब तक चमक ही पड़ते। मतलब वो इतने मस्त मगन थे। वो श्रम बिंदु होता है पसीने की बूंदे, यानी कि मेहनत से आई पसीने की बूंदे को हम श्रम बिंदु कहते हैं। तो वो इतने मस्त थे, ऐसे नाच रहे थे, गा रहे थे कि ठंड का भी असर उन पर नहीं हो रहा था। गर्मियों में उनकी संझा, संझा होता है शाम, गर्मियों में उनकी संझा कितनी उमस भरी शाम को ना शीतल करती, यानी कि वो जो गाने गाते थे ना, गर्मियों में भी उमस की जो मौसम होता है उसमें भी ऐसा लगता था कि आसपास सब कुछ ठंडा हो गया है, शीतल हो गया है। अपने घर के आंगन में आसन जमा बैठते, गांव के उनके कुछ प्रेमी भी जुट जाते, खंजड़ियों और करतालों की भरमार हो जाती। एक पद Balgobin bhagat कह जाते, उनकी प्रेमी मंडली उसे दोहराती तिहराती, धीरे धीरे स्वर ऊंचा होने लगता, एक निश्चित ताल एक निश्चित गति से। तो वो भी गाना गाते, साथ साथ उनके जो साथी थे वो भी सब गाना गाते। उस ताल स्वर के चढ़ाव के साथ श्रोताओं के मन भी ऊपर उठने लगते, तो सुनने वाले भी मतलब एकदम झूमने लगते। धीरे धीरे मन तन पर हावी हो जाता। होते होते एक क्षण ऐसा आता कि बीच में खंजड़ी लिए Balgobin bhagat नाच रहे हैं और उनके साथ ही सबके मन और तन नृत्यशील हो उठे हैं। सारा आंगन नृत्य और संगीत से ओतप्रोत है, मतलब सब मस्त गा रहे हैं, डांस कर रहे हैं। Balgobin bhagat की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष उस दिन देखा गया। उत्कर्ष होता है उन्नति या विकास। उस दिन देखा गया जिस दिन उनका बेटा मरा। इकलौता बेटा था वह, कुछ सुस्त और बोंदा सा था। मतलब गाना गाते थे, भजन कीर्तन करते थे। सबसे ज़्यादा भजन कीर्तन उन्होंने उस दिन किया जिस दिन उनके इकलौते बेटे की डेथ हुई। थोड़ा सुस्त था, थोड़ा कम अकल था उनका बेटा, किंतु इसी कारण Balgobin bhagat उसे और भी मानते। उनकी समझ में ऐसे आदमियों पर ही ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए या प्यार करना चाहिए, क्योंकि ये निगरानी और मोहब्बत के ज़्यादा हकदार हैं। बड़ी शान से उसकी शादी कराई थी। पोतेहू बड़ी सुभाग और सुशील मिली थी, मतलब बेटे की शादी कराई थी, बहू भी बहुत अच्छी आई थी। घर की पूरी प्रबंधिका बनकर भगत को बहुत कुछ दुनियादारी से निवृत्त कर दिया था। मतलब घर का बहू ने काम संभाल लिया था और दुनियादारी के कामों से थोड़ा मतलब मुक्ति दे दी थी Balgobin bhagat को उनकी बहू ने। उनका बेटा बीमार है, इसकी खबर रखने की लोगों को कहाँ फुर्सत, किंतु मौत तो अपनी ओर सबका ध्यान खींच कर ही रहती है। हमने सुना Balgobin bhagat का बेटा मर गया। मतलब कह रहे हैं कि लोग एक दूसरे की दुख परेशानियों में कहाँ ही इतना ज़्यादा ध्यान देते हैं, मगर जब किसी की मौत आती है तब तो सबको पता लग ही जाता है।
हमने सुना Balgobin bhagat का बेटा मर गया। कौतूहलवश उनके घर गया। अचंभा हुआ राइटर को, उनके घर गया, देखकर दंग रह गया। बेटे को आंगन में एक चटाई पर लिटाकर एक सफ़ेद कपड़े से ढक रखा है। वह कुछ फूल तो हमेशा ही पिरोते रहते, उन फूलों में से कुछ तोड़कर उस पर बिखरा दिए हैं। फूल और तुलसी दल, तुलसी दल होता है तुलसी के पौधे का पत्ता, तुलसी के पौधे का पत्ता और कुछ फूल अपने बेटे की जो है मतलब बॉडी थी उस पर उन्होंने बिखरा दिए। सिरहाने यानी कि उसके सर के पास एक चिराग जला रखा है और उसके सामने ज़मीन पर ही आसन जमाए गीत गाए चले जा रहे हैं। वही पुराना स्वर, वही पुरानी तल्लीनता। घर में पौतेहू रो रही है, जिसे गांव की स्त्रियां चुप कराने की कोशिश कर रही हैं, किंतु Balgobin bhagat गाए जा रहे हैं। तो मतलब कैसा सीन है ये, उनके बेटे की डेथ हो गई है और Balgobin bhagat गाए ही जा रहे हैं, उनकी बहू रो रही है, आसपास के लोग उसको चुप कराने की कोशिश कर रहे हैं, Balgobin bhagat गाए ही जा रहे हैं। गाते गाते कभी कभी पतेहू के नज़दीक भी जाते और उसे रोने के बदले उत्सव मनाने को कहते। आत्मा परमात्मा के पास चली गई है, विरहनी अपनी प्रेमी से जा मिली, भला इससे बढ़कर आनंद की कौन बात। तो वो कहते थे कि भाई आत्मा परमात्मा का मिलन हो गया है, इसमें रोने वाली नहीं उत्सव मनाने वाली बात है। मतलब वो कह रहे थे कि बेटे मतलब किसी की डेथ होना उत्सव मनाने वाली बात है कि आत्मा अब परमात्मा यानी कि ईश्वर से मिल गई है। जो इ-, विरहनी यानी कि इतने दूर, इतने समय से वो ईश्वर से दूर थी, अब वो ईश्वर से जा मिली है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। मैं कभी-कभी सोचता ये पागल तो नहीं हो गए हैं, किंतु नहीं, वह जो कुछ भी कह रहे थे उसमें उनका विश्वास बोल रहा था, वह चरम विश्वास जो हमेशा ही मृत्यु पर विजयी होता आया है। बेटे के क्रियाक्रम में तूल नहीं किया, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं किया उन्होंने। पौतेहू से ही आग दिलाई उसकी, किंतु ज्यों ही श्राद्ध की अवधि पूरी हो गई, पौतेहू को, पौतेहू के भाई को बुलाकर उसके साथ कर दिया, यह आदेश देते हुए कि इसकी दूसरी शादी कर देना। इधर पौतेहू रो रो कर कहती, मैं चली जाऊंगी तो बुढ़ापे में कौन आपके लिए भोजन बनाएगा, बीमार पड़े तो कौन एक चुल्लू भर पानी भी देगा। मैं पैर पड़ती हूँ, मुझे अपने चरणों से अलग नहीं कीजिए। लेकिन भगत का निर्णय अटल था, तू जा, नहीं तो मैं ही इस घर को छोड़कर चल दूंगा। यह थी उनकी आखिरी दलील, और इस दलील के आगे बेचारी की क्या चलती। मतलब Balgobin bhagat जो थे उन्होंने अपनी बहू को भी उसके भाई के साथ भेज दिया। वो नहीं चाहते थे कि एक मतलब उनकी जो है बहू वो परेशान हो, वो ये चाहते थे कि वो अपना जीवन दोबारा शुरू कर ले। मतलब Balgobin bhagat ने अपनी बहू के भाई को बुलाया और कहा कि इसकी दूसरी शादी ज़रूर करवा देना, इसका जीवन दोबारा से बसा देना।
क्योंकि वो बिल्कुल मतलब सेल्फलेस थे। बहू तो कह रही थी कि मैं आपकी सेवा करूँगी, मगर Balgobin bhagat ने उसको भेज दिया। Balgobin bhagat की मौत उन्हीं के अनुरूप हुई। वह हर वर्ष गंगा स्नान करने जाते। स्नान पर उतनी आस्था नहीं रखते जितना संत समागम और लोक दर्शन पर। मतलब संत समागम यानी कि सभाओं में जाते संतों की, लोगों से मिलना, पैदल ही वो जाया करते। करीब तीस कोस पर गंगा थी। साधु को संबल देने का क्या हक, यानी कि साधु को सहारा लेने का क्या हक, और गृहस्थ किसी से भिक्षा क्यों मांगे। अतः घर से खाकर चलते तो फिर घर पर ही लौटकर खाते, मतलब रास्ते में कुछ खाते ही नहीं थे वो। रास्ते पर खंजड़ी बजाते गाते, जहाँ प्यास लगती पानी पी लेते, कहीं भिक्षा मांग के कुछ नहीं खाते थे वो। तीन चार दिन जो पूरा ट्रैवल होता था कुछ खाते ही नहीं थे उसमें। चार पाँच दिन आने जाने में जो भी लगते थे उनके, किंतु इस लंबे उपवास में भी वही मस्ती। अब बुढ़ापा आ गया था, किंतु टेक वही जवानी वाली। बुढ़ापा आ गया था मगर गाना और उनका बजाना वही जवानी वाला था। इस बार लौटे तो तबीयत कुछ सुस्त थी, खाने पीने के बाद भी तबीयत नहीं सुधरी, थोड़ा बुखार आने लगा, किंतु नेम व्रत तो छोड़ते नहीं थे। वही दोनों जून गीत, स्नान ध्यान, खेती बाड़ी देखना। एक दिन छींचने लगे, मतलब एक दिन उनकी हालत ज़्यादा ख़राब हो गई, क्योंकि वो अपना मतलब आराम वगैरह करते नहीं थे, डेली स्नान करने जाना, वही गाना बजाना करना, खेती बाड़ी पर ध्यान देना, और शरीर बूढ़ा हो गया था अब उनका। लोगों ने नहाने धोने से मना किया, आराम करने को कहा, किंतु हंसकर टाल देते रहे। उस दिन भी संध्या में गीत गाए, किंतु मालूम होता जैसे तागा टूट गया हो, माला का एक एक दाना बिखरा हुआ। भोर में लोगों ने गीत नहीं सुना, जाकर देखा तो Balgobin bhagat नहीं रहे, सिर्फ उनका पंजर पड़ा है। तो क्योंकि काफ़ी समय से वो बीमार चल रहे थे, जिस दिन उनकी मृत्यु हुई उस रात उन्होंने जो गाना गाया, ऐसा लग रहा था कि वो मतलब जो गीत गाया वो गा नहीं पा रहे हैं, ताना कुछ टूटा हुआ सा लग रहा था। अगले दिन सुबह उनके गीत की आवाज़ नहीं आई, लोगों ने जाकर देखा तो उनकी डेथ हो गई थी। उनकी सिर्फ बॉडी, पंजर यानी कि आप समझिए हड्डियों का ढांचा है, उनकी बॉडी पड़ी थी। Balgobin bhagat जो हैं वो अब इस दुनिया से चले गए थे। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर है, काफ़ी मतलब इमोशनल सा एक सोच देने वाला चैप्टर है। तो वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe. Thank you so much.